यह कहानी उस समय की है जब भारत के विभिन्न क्षेत्रों पर मुगल सम्राट अकबर का शासन था, लेकिन राजस्थान के मेवाड़ राज्य में Maharana pratap अपनी स्वतंत्रता और स्वाभिमान की रक्षा के लिए संघर्ष कर रहे थे। यह एक ऐसी गाथा है जिसमें एक ओर अकबर का विशाल मुगल साम्राज्य था, जबकि दूसरी ओर Maharana pratap का दृढ़ निश्चय और आत्मसम्मान। अकबर मुगल साम्राज्य का तीसरा सम्राट था जिसने पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच तक भारत पर शासन किया। उसने अपने साम्राज्य को बहुत विस्तार दिया और पूरे भारत पर अपनी सत्ता स्थापित करने का प्रयास किया। अकबर ने अपनी नीति के तहत विभिन्न राजपूत राजाओं को अपनी सत्ता के अधीन कर लिया और उनसे संबंध स्थापित करने की कोशिश की। उन्होंने कई राजपूत राजकुमारियों से विवाह किया और कई राजपूत शासकों से संधि की। Maharana pratap मेवाड़ राज्य के चौबावनवें महाराणा थे। उनका जन्म नौ मई पंद्रह सौ चालीस को हुआ था। वे एक वीर योद्धा, निष्ठावान राजा और स्वाभिमानी नेता थे जो अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार थे। प्रताप का जीवन संघर्षों से भरा रहा, लेकिन उन्होंने कभी भी किसी बाहरी सत्ता के सामने अपना सिर नहीं झुकाया। Maharana pratap ने अपनी धरती और अपनी स्वतंत्रता की रक्षा के लिए मुगलों से लगातार युद्ध किए। अकबर ने जब राजस्थान के अधिकांश राजपूत राज्यों को अपनी शक्ति के अधीन कर लिया, तब मेवाड़ राज्य और उसके Maharana pratap ने उसकी अधीनता स्वीकार करने से इनकार कर दिया। अकबर ने कई बार Maharana pratap को अपने साम्राज्य में शामिल होने के लिए संदेश भेजा, लेकिन Maharana pratap ने स्पष्ट रूप से यह कहकर इनकार कर दिया कि वे अपने स्वतंत्र राज्य और स्वाभिमान की रक्षा के लिए किसी भी प्रकार की संधि नहीं करेंगे। Maharana pratap और अकबर के बीच सबसे प्रसिद्ध युद्ध अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर को हुआ, जिसे हल्दी घाटी का युद्ध के नाम से जाना जाता है। इस युद्ध में Maharana pratap के पास सीमित सैनिक थे, जबकि अकबर की विशाल सेना को राजा मानसिंह के नेतृत्व में भेजा गया था। हल्दी घाटी का यह युद्ध राजस्थान के पहाड़ी इलाके में लड़ा गया था, जहां Maharana pratap ने गोरिल्ला युद्ध की रणनीति अपनाई। इस युद्ध में Maharana pratap ने अद्वितीय साहस और पराक्रम का प्रदर्शन किया। उनके पास उनका वफादार घोड़ा Chetak था, जो युद्ध में उनकी बहुत मदद करता था। युद्ध के दौरान Maharana pratap ने मुगलों की सेना के कई सैनिकों को परास्त किया और खुद भी घायल हुए, लेकिन Chetak की मदद से वे युद्ध भूमि से सुरक्षित निकलने में सफल रहे। Chetak Maharana pratap का वफादार घोड़ा हल्दी घाटी के युद्ध में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जब Maharana pratap गंभीर रूप से घायल हो गए थे, तब Chetak ने उन्हें युद्ध भूमि से दूर सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया। Chetak ने घायल होते हुए भी छब्बीस फीट लंबी खाई को पार किया, लेकिन अंततः उसकी मृत्यु हो गई। उसकी वफादारी और बलिदान को हमेशा याद किया जाता है। हल्दी घाटी का युद्ध अत्यंत भीषण था, लेकिन इसे किसी भी पक्ष की स्पष्ट जीत नहीं माना गया। हालांकि मुगलों ने मेवाड़ के कुछ हिस्सों पर अधिकार कर लिया, लेकिन Maharana pratap ने अपनी स्वतंत्रता और स्वाभिमान की रक्षा की। वे अपनी सेना को पुनर्गठित कर मुगलों के खिलाफ लगातार संघर्ष करते रहे। हल्दी घाटी के युद्ध के बाद भी Maharana pratap ने हार नहीं मानी। वे जंगलों और पहाड़ों में अपने परिवार और कुछ विश्वास पात्र साथियों के साथ रहे। अकबर ने कई बार उन्हें पकड़ने की कोशिश की, लेकिन Maharana pratap ने कभी भी अपने स्वाभिमान से समझौता नहीं किया। उन्होंने गोरिल्ला युद्ध की रणनीति से मुगलों को कई बार हराया और धीरे धीरे मेवाड़ के कई किलों को फिर से अपने कब्जे में ले लिया। Maharana pratap ने प्रतिज्ञा ली थी कि जब तक वे मेवाड़ को पूरी तरह से स्वतंत्र नहीं कर देंगे, तब तक वे महल में नहीं रहेंगे, सोने की थाली में भोजन नहीं करेंगे और पत्तों की चटाई पर ही सोएंगे। उन्होंने यह प्रतिज्ञा पूरी तरह निभाई और जीवन भर कठिनाइयों का सामना करते हुए अपने राज्य की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करते रहे। अकबर ने अपनी कूटनीतिक नीतियों से कई राजपूत राजाओं को अपने पक्ष में कर लिया था और उन्हें अपने साम्राज्य का हिस्सा बनाया था। उसने धर्म और जाति की सीमाओं को पार कर अपनी राजनीति को मजबूत किया। Maharana pratap ने कभी भी किसी बाहरी शक्ति के सामने झुकने से इनकार कर दिया। उन्होंने स्वतंत्रता और स्वाभिमान के लिए अपने राज्य को त्यागने तक की स्थिति में जीना स्वीकार किया। उनका मानना था कि राज्य का सबसे महत्वपूर्ण गुण स्वाभिमान और स्वतंत्रता है, जिसे किसी भी कीमत पर बचाया जाना चाहिए। Maharana pratap ने न केवल अपने राज्य मेवाड़ की स्वतंत्रता की रक्षा की, बल्कि उन्होंने पूरे देश को एक संदेश दिया कि स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करना सबसे बड़ा धर्म है। उन्होंने भविष्य की पीढ़ियों को यह सिखाया कि कभी भी अन्याय और अधीनता को स्वीकार नहीं करना चाहिए। अकबर और Maharana pratap की कहानी भारतीय इतिहास में स्वाभिमान, स्वतंत्रता और वीरता की अद्वितीय गाथा है। जहां अकबर ने अपनी कूटनीति और ताकत से अधिकांश भारत पर शासन किया, वहीं Maharana pratap ने अपने सीमित संसाधनों के बावजूद अपने राज्य और सम्मान की रक्षा के लिए संघर्ष किया। उनकी वीरता, त्याग और संघर्ष की गाथा आज भी भारतीय जनमानस में जिंदा है और प्रेरणा का स्रोत बनी हुई है।